फिर से आपका स्वागत है और सीधे हम आपको मुंबई ले चलते हैं जहां पर ग्रीमंद्रोय अमिशा इकारिक्रम में अपना समोधन दे रहे हैं खटाओ गाम में चन में पड़ाई लिखाई भी महाराश्च में हुई मगर कोई व्यक्ती निश्वार्थ जीवन कैसे जी सकता है और जीता है तो किस प्रकार की सुगंद की निर्मीती करता है उसको देखना है तो आप गुजरात में चले जाइए और सारवजनिक जीवन में काम करने वाले लोगों से वकिल साब के बारे में पूशिये तो वो बताएँगे के वकिल साब का योगदान कितना पड़ा है उन्होंने अने लोगों के जीवन में जीवन का उदेश भी दिया उद्येश को प्राप्त करने का होसला भी दिया और उद्येश को प्राप्त करने के लिए सच्ची राह से कभी भी चलित नहीं होने का सहास भी लक्षमान डावी नामदार ने दिया और इसके कारण ही वकिल साब आज मेरे जैसे हजारों लाखों कारेकरता के लिए न केवल स्रद्दे हैं इनके जीवन में इनका बहुत बड़ा योगदान है तो मैं आज ही सवसर पर मन पुर्वक वकिल साब के सहकारीता क्षेत्र में और वकिल साब के कारेकरता घडने में जो सारवजनिक जीवन के कारेकरता को घडने में जो योगदान रहा है इसको मन पुर्वक प्रणाम करकर मेरी बात की सुरुआत करना चाहता हूँ मित्रो आज यहाँ पर मुझे बतायागा है कि बैंकिंग शेत्र से जुड़े हुए बहुत सारे अग्रणी लोग यहाँ पर उपस्तित है सिक्सावीद भी है निती निजारन करने वाले लोग भी है मैं आज यहाँ पर सहकारिता के बारे में बात करने आया हूँ भारत में सहकारिता अंदोलन कोई नया नहीं 1904 से ही भारत में सहकारिता अंदोलन इससे भी पुराना है मगर कारी कानूनी स्वरुप उसका 1904 से आया देखते देखते महराश, गुजरात, करनाटक, मध्यभारत, तमिलनाड और बंगाल में सहकारिता अंदोलन फैलने लगा काफी हद तक आजादी के बाद, सुरुवात के समय में सहकारिता अंदोलन ने एक बीच का मॉडल देने का प्रयास किया एक ठेट राइटिस्ट मॉडल था कैपिटलिस्ट मॉडल था और एक सोशिलिस्ट मॉडल था इसके बीच में एक मॉडल देने का बहुत अच्छा प्रयास सहकारिता ने किया यह जो दो मॉडल थे सोशिलिस्ट मॉडल और कैपिटलिस्ट मॉडल उसमें स्टेट और मार्केट की कल्पना थी सहकारिता मॉडल के अंदर को आप्रेशन की और सब के भले की कल्पना लेकर आगे बढ़ने का विचार था सरुवात के दिनों में महराष्ट के विखे पाटिल दननजराव घारगिल वरंकूट बाई मेता त्रिभोंडास पटेल धेर सारे लोगों ने सहकारिता के ख्षेतर को एक नई दिशा और नई संसकार देने का काम किया और इसके कारण कई प्रकार के उत्कुरुष्ट मॉडल इस देश के अंदर कोपरेटिव के खड़े हुए और विशेशकर ग्रामिन विकास और कुरुषी विकास का एक बहुत बड़ा जरिया सहकारिता क्षेतर बना प्रहंतु 1907 और विशेशकर 1967 के बाद सहकारिता क्षेतर के अंदर रादनितिक दखल बढ़ने लगी और दिरे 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 देश के अर्थतंत्र को भी एक अलग प्रकार के जटके भी लगे जुगाव भी आया और इसके कारण सहकारिता अंदोलन की बड़ी क्षती हुए और सहकारिता अंदोलन आज भी हम देखते हैं कि कई ऐसे बड़े संस्थान जो दुनिया की सबसे अच्छी ब्रांड मानी जाती है ऐसे संस्थान सहकारिता के मॉडल पड़ चलते हैं आप मैं इस सभागार में कहुँगा तो बहुत सारे लोगों को मालूम नहीं होगा कि हमारे यहां स्वेत क्रांती का सहकार का जो मॉडल स्रीत रिभुवन भाई पटेल ने सो रूपियस की पूंजी से और बारा बहनों के साथ सुरू किया था वो मॉडल अच्छतीस लाख बहनों को जोड़ कर बीस हजार से ज़्यादा कोपरेटिव इसको जोड़ कर सालाना साथ हजार करोड का व्यापार करता है और मुनाफा पूरा का पूरा वो बहन के एंकाउंट में जाता है साथ हजार करोड का दूद का व्यापार अमूल के ब्रांट से थिस लाख बहने करती है और एक भी बहन की पूंजी इसके अंदर सौ रुपिये से ज्यादा नहीं लगी विश्व भर में ऐसा उदान साहधी मिलेगा कि सौ रुपिये की पूंजी से कोई बहन लाखो रुपिये का दूद बेचकर अपना घर चलाने का काम कर रही है गुजरात की समरुद्धी में और विशेश कर ग्रामिंट शेत्र की समरुद्धी में एक कॉपरेटिव का बहुत बड़ा योगदान रहा है इपको, कृपको, सुरुवाती दिनों में लिजज़त पापड लगपक 40,000 बेनों ने लिज़़त पापड बनाए और 130 देश के लोगों ने इसको खाए भी एक कॉपरेटिव मोडल की ताका थी कि 40,000 बेनों तक इसका मुनाफा जाता था परहुत ये कॉपरेटिव मोडल जो हमारे देश के लिए बहुत उप्यूक्त था हमारे देश में आर्थिक विकास तो चाहिए ही चाहिए साथ में सबके लिए रोजगारी भी चाहिए मास्ट प्रोडक्शन चाहिए और प्रोडक्शन बाई मासिस भी चाहिए मास्ट प्रोडक्शन से देश के अर्थतंत्र को गती मिलेगी और प्रोडक्शन बाई मासिस से देश के हर व्यक्ति को रोजगारी मिलेगी, हर व्यक्ति को अपना जीवन निर्वा करने का जरिया बनेगा तो सहकारिता क्षेत्र और देश क्या अर्थतंत्र के अंदर बाकी सारे माध्यमों से आगे बढ़ने की लिलक यह दोनों का कॉंबिनेशन ही भारत को आगे बढ़ा सकता है और सहकारिता का मॉडल मानव केंदरित मॉडल है मित्रवाज देश में 30 करोड सदस्यों के साथ 8.5 लाग कॉपरेटिव समितियां है 93,000 पैक्स है दो लाग दुख्द समीति है और इपको कॉपरेटिव अमूल धेर सारी ऐसी सहकारी संस्ताएं है जिनोंने समगर विश्व के अंदर नाम प्राप्त किया है हमारे 12 कॉपरेटिव बैंक्स 300 फर्स रेंक वाली कॉपरेटिव समितियों में विश्व की स्थान डगते हैं अभी अभी एकनाज जी ने जिक्र किया कि मोदी जी ने कॉपरेटिव डिपार्टमेंट को कुपरेटिव डिपार्टमेंट से अलग करकर एक स्वतंत्र मिभाद बनाएं बहुत सारे लोग ऐसा मानते थे कि अब कॉपरेटिव कालबा यह हो गया है इरिलेवन्ट हो गया है परंतु उसी समय मोदी जी ने कॉपरेटिव डिपार्टमेंट को अलग डिपार्टमेंट बना कर कॉपरेटिव मुवमेंट में एक नई जान डालने का काम किया है और फिल से उसको गती देने का काम है मैं थोड़ा इसके पीछे की मनसा के बारे में बात करना चाहता हूँ 2014 से 2023 तक नरेंद्र मोदी जी ने इस देश के 60 करोड लोग जो देश के अर्थतंत्र के साथ जुड़े ही नहीं थे आप कहोगे कि किस तरह की बात भारत सरकार के मंत्री कर रहे हैं मगर मैं सच बोल रहा हूँ 2014 तक इस देश के 60 करोड लोग देश के अर्थतंत्र के साथ जुड़े ही नहीं थे क्योंकि 60 करोड लोगों के पास परिवार में खुद का छोड़ो परिवार में एक भी बैंक अकाउंट ही नहीं थे तो एक प्रकार से इनफॉर्मल एकोनोमी के तहत वो जीते थे कुछ कमा लेते थे खर्च कर देते थे खाते थे आगे गा भगवान जाने ना इनके जीवर में कोई सुरक्सा थी, ना स्थीरता थी, ना स्वपन थी इस 60 करोड लोगों को मोदी जी ने 9 साल के अंदर बैंक एकाउंट दिया खुद का घर दिया घर में पिने का पानी दिया घर में बिजली दि घर में गैस दिया घर में सौचा लए दिया हर व्यक्ति को 5 किलो अनाज प्रती मा मुप्त देकर उसको खाने की चिंता से मुप्त कर दिया ये 60 करोड लोगों को 5 लाग तक का पूरा स्वास्त का खर्चा नरेंद्र मोदी जी ने फ्री ओप कोश्ट कर दिया और अचानक ही ये 60 करोड लोगों के जीवन में एक नई उर्जा का संचार पीडियों से जिनका जीवन कल मैं क्या खाऊंगा उसमें बीटता था आज उसकी खाने की चिंता समाप्त होगी उसका जीवन में कहां रहूंगा इसमें बीटता था इसकी रहने की चिंता समाप्त होगी उसके गर में घैर घैस बिजली आ गया स्वास्त की चिंता भी समाप्त हो गई अब वो क्या करे बैंक अकाउंट मिलगा अर्थतंत्र के साथ जुड़ गया और ये साथ करोड लोग अब देश के विकास के अंदर कंट्रिबिट करना चाहते हैं योगदान करना चाहते है मगर पुंजी नहीं है उनके पास पैसा नहीं है तो योगदान कैसे करेंगे इनके पास पुंजी नहीं है परन्तु पहले जो खाने पिने में पैसे जाते थे दवाईयों में पैसे जाते थे थोड़ा बहत बच्चों को पढ़ाने में जाते थे ये सारे पैसे बचकर थोड़ी छोटी सी पुंजी बनी है वो एक तो देश के विकास में काम करना चाहता है और उसके पास पुंजी नहीं है फिर भी उसको देश के विकास के साथ जोड़ना है तो इसका एक मातर रास्ता सहकारी तक शेत्र है कौपरेटिव है इसके माध्यम से ही ये साथ करोड़ लोगों को देश के विकास के साथ जोड़ सकते सहकारी तक शेत्र ऐसा है जिसमें बड़ी पुंजी वाले बड़े बड़े उद्योगों की स्परदा छोटी पुंजी वाले हजारों लोग इखटा करकर कर सकते है और मुनापा हर व्यक्ति के पास जासे मैंने जैसे पहले का अमूल का मॉडल किसी भी मैला ने 100 रुपय से ज्यादा नहीं निकाला मगर 36 लाक मैलाएं हैं और मुनापा करने लगा तो आज 60,000 करोड रुपय का व्यापार वो 100 रुपय की पुंजी से करते हैं तो यह 60 करोड लोग जो देश के अर्थतंत्र के साथ जुड़े ही नहीं थे वो 60 करोड लोगों को देश के अर्थतंत्र के विकास के अंदर योगनां करना है वीमेन लेड डेवलप्मेंट को आगे बढ़ाना है ग्रामीन विकास को महत्व देकर गाउं से सहरों की और बगने की गति को कम करना है और हर व्यक्ति को देश के अर्थतंत्र के साथ जोड़ना है तो कॉपरेटिव इस ओनली मोडल जो छोटे से छोटे व्यक्ति को छोटी पुंजी के साथ देश के विकास में योगदान करने का काम करा सकता है इसलिए मोडी जी ने कोपरेटिव डिपार्टमेंट की स्थापना की और आज मैं विश्वास से कह सकता हूं कि ए कम समय के अंदर धेर सारे परिवर्तन भारतिय जनता पार्टी की नरेंद्र मोडी सरकार ने कोपरेटिव के माध्यम से ग्रामीन अर्थतंत्र और देश के अर्थतंत्र को गती में लाने के लिए किये अर्बन कोपरेटिव बैंकों के लिए भी धेर सारे काम किये क्योंकि मैं बता देता हूं ज्यादा तर लोग इसी क्षेत्र से याँ पर बैठे हैं बाद में ग्रामिंग क्षेत्र की बात करूंगा सेटल्मेंट का प्रोब्लेम था अर्बन कोपरेटिव बैंक सेटल्मेंट नहीं कर सकते थे हमने इस मुद्दे को राईरीजव बैंक के साथ उठाया और अब अर्बन कोपरेटिव बैंक को भी सेटल्मेंट करने का अधिकार दे दिया गया है इसके साथ साथ अर्बन कॉपरेटी बैंक अब नई साखाये भी खोल पाएंगे, बैंक मित्र भी बना पाएंगे, माइक्रो एटियम भी खोल पाएंगे और व्यक्तिगत आवास रेसिडेंशल लॉन देने की इनकी रून की सिमा को भी दो गुना कर दिया गया है और इसके साथ साथ MLI के रुप में भी माइक्रो एंड स्मॉल एंटर्प्राइज को सामिल कर दिया गया है और कोलिटरल मुक्त लॉन देने का रास्ता अब खुल गया है धेर सारे ख्षेत्र करें परन्तु आमुल्चूर परिवर्तन ग्रामिल ख्षेत्र के अंदर हुआ है हमने तई किया है कि आने वाले पांच सालों में तीन लाग पैक्स नए बनाएंगे और हर पंचायत के अंदर एक पैक्स होगा और ये पैक्स मल्टी डाइमेंशनल होगे पैक्सी डेरी का काम करेगा पैक्सी मच्वारा समीती का काम करेगा पैक्स पेट्रोल पंप भी चला पाएगा पैक्स गेसी एजनसी भी ले पाएगा पैक्स जटल वित्रनका के भी काम करेगा पैक्स सस्ती अनाईच की दुकान भी चला पाएगा पैक्स सस्ती दवाईयों की दुकान भी चला पाएगा और पैक्स बंडारंपका भी काम करेगा तो एक समस्या थी कि पैक्स वायबल नहीं रहे थे पैक्स की रून लेने की और रून देने की दोनों सिमाओं को तई कर दिया गया था तो आधे परसंट पॉने परसंट में पैक्स वायबल नहीं बचे थे 20 प्रकार की नई गतिविदिया हमने पैक्स के साथ जोड़कर पैक्स को वायबल बनाया एक model bylaws भारस सरकार ने सभी राज्यों को बेजे और मुझे आनंद है कि 23 राज्यों ने irrespective of party politics model bylaws को accept कर लिया है और बाकी जगे भी इसकी समिती बन गई इसके साथ साथ multi-state organic cooperative society बनाई देश भर में organic agriculture produce को और कुद्रती खेती करने वाले produce को जो organic होते हैं इसको खरीदने की और विश्व के बाजार में बड़े उंचे दामों से बेचनी की वियोस्ता ये जैविक society करीगे एक multi-state export cooperative भी बनाया जो किसानों के दाम को और उत्पादों को एक्सपोर्ट करेगा इसका पूरा मुनापा सिदा किसान के पास ट्रांसपर होगा और एक multi-state cooperative बीच समीती के लिए भी बनाया है विश्व की सबसे बड़ी खाद्यान भंडारन योदना भी पैक्स के माध्यम से हम आगे चलाने वाले हैं इसके साथ साथ सहकारिता उनिवर्सिटी भी बनाने वाले हैं जैम के माध्यम से सारे cooperative की चीजों को बेचने की भी वियवस्ता की हैं और ग्यारा सो FPO भी नए पैक्स के माध्यम से होगे पैक्स अब CSC का भी काम कर पाएंगे सहकारिता क्षेत्र के अंदर ट्रेनिंग के मोडिल को भी हमने आमूल चूर परिवर्तन किया है और नई बनने वाली सहकारिता उनिवर्सिटी के साथ इसको जोड़ कर चाहे banking हो, चाहे dairy industry हो, चाहे storage हो, चाहे marketing हो या agriculture finance हो हर क्षेत्र के professional cooperative concept को समदने वाले professor professionals पैदा करने का काम, यह हमारी नई सहकारिता उनिवर्सिटी करेगी मुझे विश्वास है कि इसे ग्रामिन अर्थ तंत्र के अंदर वो जो 60 करोड लोग बिखरे हुए देश भर में बैठे हैं जिनको अब काम भी करना है, इनके स्वपन भी जागरूत हो चुके हैं खुद भी कमाना चाता है, देश के अर्थ तंत्र में योगदान भी कराना चाते हैं इस सभी 60 करोड लोगों के लिए देश के अर्थ तंत्र में योगदान करने का एक जरिया इसके माध्यम से खड़ा होगा हमने धेर सारे सरकारी बढ़लाव भी किये हैं इंकम टेक्स के अंदर कॉपरेटिव और कॉपरेट दोनों को एक समान स्तरपल लाने का काम आजादी के बाद पहली बार नरेंद्र मोदी जीने किया है टेक्सेशन में एक ही लेवल करका लगबग लगबग दस अजार करोड से ज्यादा पूराना डिस्प्यूट और हर साल तीन हजार करोड की टेक्स की बचचत चीनी कॉपरेटिव मिलो के साथ करने का फैसला भारत सरकार ने किया है सहकारी समीद्यों के अधिपार को 12 परसंट से घटा कर 7 परसंट कर दिया मैट को 18 से 15.5 परसंट कर दिया मित्रो आज मैं यहाँ पर आया हूँ तब एक कहने आया हूँ कि कॉपरेटिव की घतिविदी को अगर हम समय के साथ बदल कर आधूनिक से आधूनिक टेक्नोलोजी को कॉपरेटिव क्षेत्र आत्मसाथ करकर आगे बढ़े तो मुझे पूरा विश्वास है आज के समय में भारत जैसे देश में रोजगारी के साथ अर्थ तंत्र के विकास का इसके बड़ा और अच्छा तरीका और कोई नहीं है इसलिए हमने सभी पैक्स को भारत सरकार के खर्चे से कॉंपिटराइज करने का काम किया है इसका सौप्टवेर और उसका लेगसी डेटा भी भारत सरकार के खर्चे से कॉंपिटर में डाल कर पैक्स को आगे पर कॉंपिटराइज करकर चलाने की पूरी वियस्ता भारत सरका आने वाले दिनों में सहकारिता क्षेत्र के अंदर, कॉपरेटिव क्षेत्र के अंदर धेर सारे नए कदम उठाये जाने वाले हैं। के साथ कह सकता हूँ कि कॉपरेटिव का भविष्य और उजवल होने जारा है। और विश्वास के साथ सहकारिता क्षेत्र ने आगे बढ़ना है और इस देश के साथ करोण लोगों को देश के अर्थ तंतर के साथ जोडने का पुन्यकारी हमने करना है मैं एक पर फिर से मुंबई इनिवर्सिटी के कुलपती और कुलाधीपती दोनों का रदय से धन्यवाद करना चाहूंगा कि लक्षमन राव इनामदार व्याख्यान माला के अंदर आज मुझे यहां कर कोपरेटिव आज के संदर्ब में इस विशाय पर बोलने का आप फिर से धन्यवाद करना चाहूंगा कि वकिल साब के नाम पर आपने चैर प्रस्तापित करकर मेरे जैसे हजारों लाखों कारे करताओं को वकिल साब के नाम को आपने धन्यवादी देने का जो प्रयास किया है इससे बहुत उपकृत किया है तो मैं फिर से एक बार वो कारे क ता समो की ओर से भी धन्यवाद करकर मेरी वाने को विराम दूंगा वंदे मातर। ता समें योगदान दे सकता है वो बेहत महत अपोण है और इसी को ध्यान में रखते हो उन्होंने ये भी कहा कि प्रधान में नरेंदर मोदी के नित्तों में इसलिए सहकारिता को लेकर एक अलग विभाग बनाया गया और उसमें पूरी तरह से आमूल चूल परिवर्तन किया और भविश्य में भी सहकारिता में जो खार किये जा रहे हैं उनमें जास के इम यन survive का शूल आए।